सबसे पहले हम हाजिर और गैर हाजिर के तालुक से समझेंगे ये बड़ों को ऐसा लगता है कि बहुत आसान है बच्चों को बहुत आसानी से समझा सकते हैं इसके बावचूत सीफर के तसवूर को समझते हुए बच्चे बहुत वक्त महसूस करते हैं कैसे हम इसको खेल के जरीए सिखा सकते हैं जब हम सब छोटे थे तो एक खेल खेला करते थे ये मैं बताती हूँ ये क्या है बताएं? ये मुरब्बा शुमारा है, है न? अब मैं इसको एक हाथ में रखूंगे किस हाथ में है ये आपको बताना है इस तरह उस्ताद बच्चों को बताएंगे इसके साथ एक गीत की तरह काकुम कुकुम काकुम कुकुम किस हाथ में है इस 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 हाथ में कुछ नहीं है यह हाथ खाली है दोबारा करेंगे किस हाथ में है बताएं, इसमें है क्या नहीं है, ये खाली है, नहीं है, इसमें कुछ भी नहीं है इस तरह से बच्चों के साथ खेल सकते हैं या बच्चे जब खाली हों तो वो खुद ये खेल खेले उस्ताद के आने से पहले खेले, कभी-कभी वो दोनों हातों में रखते हैं, उस वक्त कोई खाली नहीं है ये सब खेल के अलग-अलग तरीके हैं जिससे बच्चे दिल्चस्पी से सीखते हैं एक बार हम सिखा देंगे तो बच्चे अपनी खाली वक्फे के दोरान या उस्ताद के आने से पहले ये खेल खेलते रहते हैं बार-बार इस तरह करते-करते इनको मौझूद और गयर मौझूद का तसवूर समझ में आएगा इसको हम टी-ल-म का इस्तेमाल करते हुए कैसे कर सकते हैं मिसाल के तोर पर ये बक्सा है सब लोग अपनी आँखें बंद कर ले मैं इसमें कुछ डालना चाहती हूँ इसमें क्या है ये आप लोग बताएंगे अब मैं इस बक्से में कुछ डाल रही हूँ अब देखो क्या है इसमें मुरबश उमारे हैं है ना वेरी गुड अब मैं इसको वापस निकाल रही हूँ मैं कुछ और इसमें डाल रही हूँ आवास करते हुए कुछ और डाल रही हूँ ठीक है क्या है इसमें आँखे खोल कर बोलो कुछ भी नहीं है ये खाली है, है ना, इस तरह हम T.L.M. को इस्तेमाल करके मौजूद और गायर मौजूद के तालुख से सिखा सकते हैं, ये एक आसान खेल की मश्क है, इसमें हम लिखना अभी नहीं सिखाएंगे, लेकिन सीफर के तसूर के लिए ये बुनियाद है, ये बात हमारे जहन में र रहेंगे, अब हम मौजूद और गायर मौजूद के तालुख से बात कर रहे हैं, इसको बोर्ड पर T.L.M. की मदसे कैसे सिखा सकते हैं, ये हम देखेंगे, यहाँ पर दो थैलियां हैं, ये एक थैली है, और ये एक थैली, इससे पहले जो हमने देखा था, इसी तरह इसमें चंद अशिया हम डालेंगे, इसको पानी में भीगो कर चंद अशिया को डाल रही हूँ, अब इन दो थैलियों में से किस थैली में अशिया हैं, इसमें हैं, है न, इसमें अशिया हैं, इसमें अशिया हैं, इसमें कुछ भी नहीं है, ये खाली है, बच्चों को बुलाकर उनसे पूछा जाएगा कि इन में से कौन सी थैली खाली है बच्चे आकर ये दिखाएंगे इस तरह किया जाए किसमें अशिया हैं कौन सी थैली खाली है ये बताना है ये मौजूद और गर मौजूद के लिए अजबात है इसी को अलग-अलग तरीके से अलग-अलग तस्वीरों की मदद से कर सकते हैं